अगर आप cpu mining कर रहे हो तो cpu mining करते हुए एक काफ़ी कॉमन एरर आ जाता है जिसकी वजह से cpu mining की जो स्पीड है वो 50% तक ड्रॉप हो जाती है। आज के एपिसोड में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि अगर ये सेम एरर आप फेस कर रहे हो तो कैसे इसको ठीक करना है और कैसे इस एरर को ठीक करके आप अपनी माइनिंग स्पीड इंक्रीज कर सकते हो। हेलो FinFarmers, क्या हाल चाल, सब बढ़िया? आपके अपने crypto चैनल FinFarm में आप सभी का स्वागत है। अब आज के एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले जस्ट मेक श्योर, अगर FinFarm को पहले सब्सक्राइब नहीं कर रखा है FinFarm को अभी की अभी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस बार हमारा टारगेट है कि हमें 3000 का सब्सक्राइबर बेस बनाना है FinFarm चैनल पे। तो चलिए चलते हैं सीधा स्क्रीन की तरफ। FinFarm के यूट्यूब चैनल पे हमें कमेंट रिसीव हुआ कि 4 कोर हैं, 8 थ्रेड हैं CPU में, लेकिन जब माइनिंग ऑन करी जाती है तो सिर्फ 4 थ्रेड्स ही यूज होती है, मतलब एग्जैक्टली 50% थ्रेड्स यूज होती है। तो जैसे आपकी थ्रेड्स जो है 50% पे आ गई तो आपकी माइनिंग स्पीड भी ऑलमोस्ट 50% से ड्रॉप डाउन हो जाती है। तो कैसे अपनी 100% थ्रेड्स यूज़ करें, अब इसको सॉल्व करने के लिए मैं आपको दो अलग अलग सोल्यूशंस बताने वाला हूँ। वैसे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर वैभव आप ये वीडियो देख रहे हैं तो you have received the highest number of hearts from FinFarm, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस। <laughs> ठीक है, अब वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं बनाना है, मैं 5 मिनट में सिखाने वाला हूँ कि कैसे आप इस एरर को सॉल्व कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर अपनी माइनिंग फाइल्स ऑलरेडी यहाँ पे डिप्लॉय कर रखी हैं। वैसे ये जो एरर है यूजुअली जो है आपकी random X algorithm based coins के साथ आता है, मतलब मोनेरो, ज़फायर, XDag, जो भी कॉइन्स जो है आपके रैंडम एक्स एल्गोरिथम फॉलो करते हैं उनके साथ ही ये कॉमनली एरर आता है। तो मैं एक बार जल्दी से अपनी ज़फायर की जो माइनिंग फाइल है वो रन कर रहा हूँ। ठीक है, डेफिनेटली आज का हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है एरर सॉल्व करना। तो मैंने यहाँ पर अभी तक अपनी कोई क्या कहते हैं यूज पेजेस नहीं करे हैं, मैंने इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर नहीं करा है, मैंने इसको नॉर्मली रन कर दिया है। तो अब आप देखोगे मेरे जो CPU में है 8 थ्रेड्स है, मैंने कुछ भी नहीं कर रखा, और जो मेरी थ्रेड्स हैं वो एग्जैक्टली 4 पे काम कर रही है, मतलब 50% से। तो एग्जैक्टली यही वाला एरर जो अभी हमें कमेंट सेक्शन में आया था कि 8 थ्रेड्स और 4 काम कर रही हैं, यही तो हो रहा है, एग्जैक्टली यही सेम एरर है। अब इसको रिजॉल्व करा कैसे करा जाता है उसके लिए दो अलग अलग सोल्यूशंस है, मैं दोनों डिस्कस करने वाला हूँ। डिपेंड करता है आप माइनिंग किस मेथड से कर रहे हो, तो आपके लिए दोनों मेथड सूटेबल हो सकते हैं। जो उनसे भी मेथड से माइनिंग कर रहे हो दोनों के लिए अलग अलग फिक्सेस हैं, मैं वो आगे डिस्कस कर देता हूँ। तो अगर मैं अभी अपनी हैश रेट देखूँ तो करीबन 811 आ रही है, जो कि काफ़ी कम है मेरे CPU के हिसाब से, क्योंकि ऑलमोस्ट 3000 तक की दे देता है। मैंने अभी यूज पेजेस एनेबल नहीं कर रखे हैं एंड मेरा CPU जो है 50% पे काम करे। तो सबसे पहला काम, अगर आपने माइनिंग की डॉट बैट फाइल बना रखी है तो सबसे पहला फिक्स उसी में ही है, आपको शो मोर ऑप्शंस पे जाके एडिट पे जाना है। तो आप एडिट पे देखोगे तो ये रही हमारी माइनिंग फाइल। अब इसके आगे आपको इसमें एक पैरामीटर ऐड करना है, जहाँ पर भी आपके वर्कर का नाम है, उसके बाद आपको टी डालना है, not in caps lock, normal T। और यहाँ पर जितनी आपकी CPU की मैक्सिमम थ्रेड्स है, जितनी आप यूज़ करना चाहते हो उतनी लिखनी है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पर 8 लिखकर सेव कर रहा हूँ तो जो मेरा CPU है वो 8 की 8 थ्रेड्स यूज़ करेगा। अगर मैं 8 की जगह यहाँ पे पैरामीटर डाल देता हूँ 6 का, तो वो 8 की जगह 6 थ्रेड्स यूज़ करेगा। तो अभी हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है इसको 8 पे चलाने का, तो मैं इसे जल्दी से रन करने वाला हूँ। ठीक है, तो अभी लिखा हुआ आ ही जाएगा। अगर इसने अपनी माइनिंग फाइल रीड कर ली है तो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा यूजिंग 8x8। लेकिन मैं 8x8 तक ज़्यादा देर तक रन नहीं करूंगा क्योंकि मेरे पास स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी हो रही है। ठीक है, तो यहाँ पर आ गया है रेडी थ्रेड्स 8x8। अब मतलब ये 8 की 8 थ्रेड्स यूज़ कर रहा है। मैं अभी इसको 8 के साथ इसलिए रन नहीं करना चाह रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है अगर मैंने इसे ज़्यादा देर के लिए रन किया मेरी स्क्रीन रिकॉर्डिंग जो है वो बंद पड़ जाएगी। ठीक है, मैं एक बार हैश रेट दिखा देता हूँ अगर आ जाता है तो। ठीक है, हैश रेट मेरा अभी भी बहुत कम आ रहा है <laughs> आना नहीं चाहिए इतना, बट it's okay. ठीक है, अब आपको पता चल गया कि आपको थ्रेड्स कैसे इंक्रीज करनी है। अगर मैं यहीं पर ही जाके इसमें एडिट में चला जाऊँ वापस से, एंड जो अपनी माइनिंग फाइल है उसमें मैं 8 की जगह 6 कर दूं या 5 कर दूं, चलो 5 कर देता है, 5 एक ऑड नंबर हो गया, 4 और 8 अभी तक हमारे इवन नंबर चल रहे थे तो ऑड रह गया था। ठीक है, वापस से 1 मिनट में दिखाई देगा, जैसे ही ये रेडी दिखा देगा कि 5 थ्रेड्स आ गए, मैं बंद करके आपको दूसरे मेथड पे ले जाऊंगा सॉल्व करने का। ठीक है, तो यहाँ पर आ गया थ्रेड्स 5x5 की इतनी तैयार है। ओके, तो अब मैं माइनिंग यहाँ पे बंद कर चुका हूँ। ये था हमारा पहला फिक्स कि अगर आपने माइनिंग की एक सेपरेट .bat file बना रखी है तो उसके साथ एक ऐसे फिक्स होगा। लेकिन अगर आप माइनिंग कर रहे हो कॉन्फ़िग फाइल के थ्रू, मतलब ये आपका config.json, तो आपको इसमें जाना है शो मोर ऑप्शंस में सेम, ओ इसमें एडिट का नहीं आ रहा, मुझे ओपन विद करना पड़ेगा विद नोटपैड। अब आपको इसमें जाकर अपने CPU की चीज़ ढूंढनी है। जैसे आपका यहाँ पे CPU है, अब आपको यहाँ पर CPU enabled true दिख रहा है, यूज पेजेस ट्रू दिख रहा है, यूज पेजेस, जहाँ पर भी आपको ये अपना CPU मिल जाए, क्योंकि आपके कॉन्फ़िग फाइल में बहुत सारी चीज़ें होती है, आपका CPU होता है, OpenCL होता है, कूडा होता है, तो आपको इसमें से सिर्फ और सिर्फ CPU को सर्च करना है। तो जैसे ही आप CPU को सर्च करोगे आपको इसमें एक पैरामीटर और ऐड कर देना है। कहीं पर भी आप कर सकते हो एल्गोरिदम से पहले, जैसे यहाँ से आर्गन 2 से आपकी एल्गोरिदम शुरू हो रही है तो मैं यील्ड के बाद ही डाल रहा हूँ। आपको एंटर करना है, टैब दबाना है। टैब दबाना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि टैब से आप फिर इसी लेंथ पे आ जाओगे। टैब, यहाँ पर आपको लिखना है थ्रेड्स, यहाँ पर आपको इसको सेव कर देना, सॉरी, इसके आगे आपकी CPU की जितनी भी थ्रेड्स आप यूज़ करना चाह रहे हो उतनी आपको लिख देनी है। जैसे मैं थ्रेड्स अब 8 यूज़ करना चाह रहा हूँ तो मैं यहाँ पर थ्रेड्स 8 लिखकर इसको सेव कर दूंगा और फिर रन करूंगा, तो आपके दोनों फिक्सेस यूज़ हो जाते हैं।
और इसी मेथड में एक सेकंड तरीका भी और है कि आपकी यूजुअली ये जो दिक्कत है आपकी रैंडम एक्स एल्गोरिदम में आती है, तो आप सिर्फ रैंडम एक्स को भी सर्च करके यहाँ पर आगे मेंशन कर सकते हो। यहाँ पे जैसे 0 2 4 6 लिखा हुआ है तो मैं इसको 0 1 2 4 6 7 तक लिखूंगा। जितनी भी आपकी थ्रेड्स हैं, जैसे 8 होती है तो आप 8 से -1, अगर आपके में 16 है तो आप 15 लिखोगे, लेकिन स्टार्टिंग फ्रॉम 0 होगा तो 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7। तो अगर मैं ये वाली एप्लीकेशन भी करता हूँ, थ्रेड्स ना डाल के मैं यहाँ पर चेंजेस करता हूँ तो भी ये एप्लीकेबल है, या फिर मैं ऊपर भी कर सकता हूँ। तो ये दो तरीके थे जिसके थ्रू आप इस एरर को सॉल्व कर सकते हो और आपका जो CPU है वो 100% पे ऑपरेट करेगा। अगर आप इसे 100% पे नहीं भी ऑपरेट करना चाह रहे हो, आप 60%, 70%, 80% पे करवाना चाह रहे हो, आप वो भी इस मेथड के थ्रू कर सकते हो। ऑलराइट FinFarmers, अब 5 मिनट के अंदर अंदर मैंने आपको ये एरर फिक्स करवा के दे दिया है। अभी भी दिक्कत आ रही है तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको FinFarm के Discord सर्वर की लिंक मिल जाएगी। जस्ट मेक श्योर आप वो Discord सर्वर अभी की अभी ज्वाइन कर रहे हो, क्योंकि वहाँ पे पूरी माइनिंग कम्युनिटी बैठी है। तो अगर इन फ्यूचर भी आपको कोई दिक्कत आती है तो वहाँ पर आपको हेल्प जल्दी मिल जाएगी एज कंपेयर टू यूट्यूब। अब वीडियो में यहाँ तक पहुंच चुके हो तो बिना लाइक करे बगैर नहीं जाना, और ऐसी और कॉन्टेंट के लिए FinFarm को अभी की अभी सब्सक्राइब कर लो। हम फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ।